हाई दोस्तों मैं हूँ राहूल उक्ताब फ्राम स्टार्ट सद्वाई और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर न्याय पूर्ण जीवन क्या होता है क्या होता है इसका मतलब इसको न्याय पूर्ण को हम बोलते हैं आखिर जस्टिस जस्टिस का क्या मतलब है हम अगर justice लाना चाहें तो क्या तरीकी ही करें और justice का जीवन में आने का मतलब क्या है क्या अर्थ है इसका तो जानेंगे इस वीडियो में बने रहें मेरे साथ आन तक तो सबसे पहले अपन बात करते है कि आखिर justice का मतलब क्या है देखो जस्टीस का सिंपल मतलब है कि ओचित्य पूण जीवन जीना करें और चित्य पूण जीवन जीना क्या अब और चित्यपूर्ण क्या है, करें, ने पूंड जीवन, और चित्यपूर्ण जीवन कुछ भी बोल सकते हैं, आप यह जो लेंगवेज हैं, यह बेसिकली सुकरात वाली लेंगवेज है, करें, सुकरात, ख्लेटो, करें, जो कि बहुती महान विचारक थी, अब उनके वो एक्चुली इतनी गहरी बात को इतने कम शब्दों में समझ नहीं पाती है तो इसको समझने के लिए अपन क्या करते है थोड़ा सा मौटी-मौटी डिसकस तरीके से करते है सबसे पहले क्या है कि जस्टिस को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है सबसे पहला होता है करेक्टिव जस्टिस करेक्टिव जस्टिस करेक्टिव जस्टिस का मतलब है कि कोई चीज गलत हो गई है तुम उसको सुधार रहे हो करेक्शन कर रहे हो करेक्शन कहा होता है कुछ गलती हो गई है दो पार्टी थी करें दो पार्टी में और कोर्ट में कौन-कौन से केस होती है या तो सिविल का केस होगा या फिर क्रिमिनल केस होगा तो civil के case में मतलब दो लोग थे वो आपस में लड़ गाए court ने उसको correct किया कि नहीं तुम ये करो तुम ये करो तुम ये करो तो वो गया corrective justice और चित्य पूर्ण बेसिकली without discrimination पूरी बात सुनी और उसका थैसला दिया criminal case में क्या होता है एक मनुष्य और राज्य के बीज में जगड़ा होता है जैसे तुमने कोई चोरी कर ली डकेती कर ली तो उसमें एक तरफ से तो वो मनुष्य का वकील रहता है और दूसरी तरथ से राज्ज का वकील रहता है वी को लगता है। कि कोई भी गलत काम को सुधारणा है। सुधार्म यह तो हो गया बेसिकली इसका एक मतलब अब जो दूसरा हमको जॉन रॉल्स ने बताया था इसको हम बोलते हैं डिस्ट्रिबुटिव जस्टिस जिसको की बहुत इंपोर्टेंस दिया है करें तो डिस्ट्रिबुटिव जस्टिस क्या होता है देखो न्यायपूर्ट जीवन का क्या मतलब है कि तुम अपने समाज में रहते हो तुम अपने परिवार में रहते हो तुम इस कंट्री में रहते हो अपने स्टेट में रहते हो करें तो तुम्हारे पास जितने भी रिसोर्से से हैं तो जितनी भी तुम्हारे पास आधार भूत ओके आधार भूत या fundamental things हैं उनका तार्किक तरीके से ओके लोजिकल तरीके से ओके thoughtfully distribution करना अब इसका क्या मतलब हुआ देखें करना देखो कभी ना कभी लाइफ में तुम इस लेबल पर पहुँच जाओगी जहांकर की तुम्हारे एक decision से बहुत सारी चीज़ें चेंज हो सकती हैं तो अब क्या है कि तुम्हारे पास हमारे पास resources हमिर सा limited ही रहती हैं हमारे पास abundant resources नहीं है resources कुछ भी हो सकता है करें अब उस जो हमारे पास limited resources है उस limited resource में ही हमको सबको distribute करना है जो भी घर पे अगर जैसे पिता जी दो किलो आम लेकिया है करें अब घर पे लट से दस सदस्य हैं तो कितना आम किस किस को देना है करें इसमें एक logical thought process होना चाहिए कि न सब्सक्राइब करें तो वह एक logical thoughtfully distribution नहीं हुआ है तो हम हमेशा कभी ना कभी अपने जीवन में जज़ बनते ही है जरूरी नहीं है कि वह ऑफिशरी जाज हो घर पे जाज हो सकती है ऑफिस में जाज हो सकते हैं कोई ना को decision making करेंगे तो जब decision making कर रहे हो तो हमेशा ध्यान रखना है कि हमको जो भी fundamental चीज़े हमारे हाथ में हैं उनका जो distribution है वो एक logical और तार्किक तरीके से होना था है अब यह fundamental things होती क्या है करें fundamental things हो सकती है कि जैसे कि money हो अगर तुम finance department में हो money distribute कर रहे हो salary distribute कर रहे हो तो बिलकुल तार्किक तरीके से होनी चाहिए कोई अगर ज देख रहे हो कि यह दुकान में इसको दूँगा यह मकान में उसको दूँगा इस तरीके से तो fundamental चीज़े हैं उनका धन हुआ आपके शंपधा हुई उसके बाद हो सकता है पावर इसको यह पावर मिलनी चाहिए उसको वह पावर मिलनी करें राइट अधिकार कौन कौन से अधिकार किस को मिलनी चाहिए इसका लोगिकल distribution इसको अपन समाज के तहत ही देख सकते हैं और company या अपने वैसाए के प्रतिभ तुमको सम्मान का जो distribution है वो प्रॉपर तरीके से हो और क्या हो सकता है और हो सकता है प्रतिस्था कि जो प्रतिस्था है उसका जो distribution है वो भी एक logical thought process के तुरू होना चाहिए और क्या हो सकता है अधिकार होई चुके हैं करतब भी हो गए तो मोटा मोटी basically क्या है कि जितने भी हमारे पास fundamental चीजें है उनका distribution एक logical thoughtfully तरीके से अगर हम कर पाते हैं तो हम एक न्यायपूर जीवन जी रहे हैं उसको करने के बाद जो सुख मिलता है जो शान्ती मिलती है उसका basically मजा ही एक अलग है वो एक basically blessed life है तो इसी को हम बोलते हैं न्यायपूर जीवन जीना कि हम जितने भी resources हमारे पास हैं उनको logically और thoughtful तरीके से distribute कर पाते हैं सहीर से decision making कर सकते हैं बिना किसी discrimination के इसी को हम बोलते हैं न्यायपूर जीवन तो बताईए आपका क्या सोचना है इस सब्द के उपर न्यायपूर जीवन के उपर comment में और share कीज knowledge काफी लोगों तक पहुंच सके धन्यवाद बने रहिए मेरे चाहते चैनल में थैंक्यू